तो दोस्तों, हाल ही में इकोनॉमिक टाइम्स के माध्यम से ये रिपोर्ट सामने आ रही है कि इंडिया का जो एक्सपोर्ट करने का टारगेट है इन फाइनेंशियल ईयर 2021 टू 22 के बीच का, वो लगभग 650 बिलियन यूएस डॉलर यानी लगभग 650 अरब डॉलर का रहने वाला है। और ये इन्फॉर्मेशन खुद इंडिया के commerce and industry minister Shri Piyush Goyal ji के द्वारा मंडे को शेयर की गई है। और ये एक्सपोर्ट टारगेट इंडिया के बीते प्रीवियस ईयर के कंपेरिजन में सबसे ज़्यादा रहने वाला है, जहां पर कई इंडस्ट्रीज अपना बहुत बड़ा योगदान देंगी, जिसमें शामिल हैं agriculture, forest, mining, manufacturing, electricity, gas supply, construction, trade, transportation, financial, real estate, public transport, defence और भी बहुत सारे सर्विसेज। जहां पर रिपोर्ट में बताया गया कि इस 650 अरब डॉलर में से 400 अरब डॉलर का माल निर्यात किया जाएगा, जबकि 250 अरब डॉलर की services export की जाएंगी। साथ ही में उन्होंने कहा कि जैसे ही वित्तीय वर्ष चालू हुआ यानी वर्ष 2022, हम सिर्फ 9 महीनों के अंदर 300 अरब डॉलर तक पहुंच जाएंगे। और अगर हम प्रीवियस ईयर के डेटा को एनालाइज करें तो ओमिक्रॉन के बावजूद इंडिया ने 37 बिलियन यूएस डॉलर के माल को निर्यात किया है और सिर्फ इस महीने यानी वर्ष 2022 जनवरी के 15 दिनों में इंडिया ने 16 अरब डॉलर का एक्सपोर्ट किया है। वहीं पिछले बीते साल में कई मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज भारत में ओपन हुई हैं, नए नए मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स लगाए गए हैं और कस्टम ड्यूटीज भी काफ़ी हद तक चेंज किए गए हैं, जिसकी वजह से हमें ये ग्राफ उठता हुआ नजर आ रहा है। इसी के साथ में रिपोर्ट में ये भी कहा गया कि जो भी अब इन्वेस्टमेंट आएगी उसको नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम के थ्रू पास किया जाएगा, जिससे इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट्स में ज़्यादा डिले न हो पाए और ये एक्सपोर्ट रेट अपनी अचीवमेंट कंप्लीट कर ले। इसी के साथ में Piyush Goyal जी बताते हैं कि इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट्स में लगभग पच्चीस हजार कंप्लेंट्स को रिड्यूस किया गया है। ये वो कंप्लेंट्स थी जहां पर इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट्स में कई सारे इश्यूज आते थे, जिसमें से 50% तो सिर्फ नेशनल सिंगल विंडो के थ्रू ही कंप्लीट कर लिए गए हैं। सो ओवरऑल इस रिपोर्ट में देखें तो national single window system Bharat को काफी ज्यादा हेल्प कर रहा है फॉर द एक्सपोर्ट एंड बहुत सारी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स को लगाने के लिए। और वीडियो से रिलेटेड आपको कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।